भारत में चावल का स्टॉक रिकॉर्ड ऊंचाई पर पहुंच गया है, जो लक्ष्य से लगभग चार गुना अधिक है। ऐसे में मजबूत फसल की उम्मीदों के बीच सरकारी स्टॉक को कम करने के लिए केंद्र सरकार कदम उठा सकती है। अधिकारियों का कहना है कि पिछले साल जुलाई में सरकार ने खुदरा महंगाई दर को कम करने के लिए गैर बासमती सफेद चावल के निर्यात पर प्रतिबंध लगा दिया था। चालू सीजन में खरीद में सात फीसदी की गिरावट के बावजूद सरकारी अनाज खरीदार भारतीय खाद्य निगम एफसीआई के पास वर्तमान में चावल का बड़ा स्टॉक है। ऐसे में बाजार जानकारों का कहना है कि चावल के निर्यात पर लगा प्रतिबंध हट सकता है। मिली जानकारी के मुताबिक सरकार को 1 जुलाई से बफर स्टॉक के रूप में 13.5 मिलियन टन चावल की आवश्यकता है। वर्तमान में एफसीआई के पास लगभग 50 मिलियन टन अनाज है, जिसमें मिल मालिकों के पास 18.2 मिलियन टन अनाज शामिल है। सरकार को इस साल गर्मियों में बोई जाने वाली या खरीफ की फसल के लिए स्टॉक कम करना होगा। सरकार को चावल की अच्छी फसल की उम्मीद है, क्योंकि भारत मौसम विज्ञान विभाग ने जून से सितंबर में मानसून के औसत से ऊपर रहने की भविष्यवाणी की है। Bureau report, market times TV.